हेलो फ्रेंड्स मैं डाक्टर उमास अंकर फिंग मेरे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है आईए आज हम आपको किड़नी इस्टोन के बारे में जानकारी दूँगा तो जो किड़नी इस्टोन होता है यह कितने प्रकार की होती है में टापिक ही है कि टाइप साप यानी किड़नी इस्टून कितने प्रकार का होता है लेकिन इसको जानने से परले आप थोड़ा सा इसके सीम्टम के बारे में भी जानकारी रखें तो बहुत बयातर हो जा पहा जाता है, severe pain on either side, आप your lower back, यानि कि जो आपका दोनों side होता है, back side और यहाँ पे आगे side, दोनों side इतना तेज दर्द होता है कि आप परिसान हो जाते हैं, कहा जाता है कि does not go away pain, यानि कि इस तरह का जो pain होता है यह जल्दी जाता ही नहीं है, इतना तेज आपको असहनी द दर्द हो रहा है, लेकिन वो पत्री का ही दर्द होता है, blood in urine इसके साथ साथ कभी कभी देखा जाता है कि जो आपका urine में blood आना होता है, ओ भी दिखाई देते हैं, और उसके साथ साथ नाजिया एंड ओमिटिंग भी होता है, यानि कि उल्टी और जी मिचलाना होता है, उसक एक बदबुदार टाइप की उसमें से इसमेल आती है, उसके साथ साथ जो urine का जो कलर होता है, वो देखने में ऐसा आता है कि गंदला है, जैसे गंदा पानी होता है, उसी तरह का urine आने लगता है, तो यह सिम्टम हो गए, टाइप साब kidney stone, यानि कि जो kidney stone का प्रकार होता है, यह क्या होता है, तो सबसे पहला है काईलसियम kidney stone, दूसरा है इस्टुवाइट stone, तीसरा है यूरिकेसीड stone, चाउथा है सिस्टीन यूस्टोन, यह जो है कि चार प्रकार की होती है, लेकिन जो काईलसियम kidney stone होता है, इसी को दो भागों में सब डिवाइड कर दिया जाता है इसको जो है कि काईलसियम आगजिलेट stone होता है और एक होता है काईलसियम fasting stone यानि दो तरह के होते हैं, तो जो काईलसियम kidney stone होता है, यह 80% लोगों में पाया जाता है, जो की काईलसियम इस्टोन ही होता है इसमें दोनों होता है Calcium Oxylate 38% लोगों में पाए जाता है और जो Phosphate होता है यानि Calcium Phosphate Kidney Stone ये जो है कि 40% के आसपास पाए जाता है दूसरा है Istruite Stone जो Istruite Kidney Stone होता है ये जो है कि ये भी एक तरह का होता है और ये 10% लोगों में पाए जाता है ये देखिए इसका figure क्या है और ये 10% लोगों में पाए जाता है तीसरा है Uric acid kidney stone ये जो है कि 9% लोगों में पाए जाता है ये देखिए इसका figure ऐसे है यानि कि ये भी परिसान करता है चौथा होता है आपका 16 stone जो सिष्टीन इस्टोन होता है यह 1% लोगों में पाय जाता है और यह जेनेटिकल काज में देखा जाता है यानि अक्सर करके ऐसा होता है कि अगर जेनेटिकल काज है तो देखने को मिलता है अब इसके साथ-साथ मैं आपको कुछ प्रिवेंशन भी बता दूँ यानि कि जो इसमें प्रिवेंशन होता है उसमें क्या करना होता है कि आपको किड़नी इस्टोन न बने तो जो इसका प्रिवेंशन होता है साथियों सबसे तो वेल यही होता है कि इस्टे वेल हाइडरेटेड आप जो है अपने वाड़ी को ऐसे मेंटेन करें इतना पानी पीएं कि आप यानि कि आपको जो है कि एनिमल प्रोटीन होते हैं उसको जो है कि कम से कम मात्रा में लेना होता है यानि कि आप उससे बचेंगे एनिमल प्रोटीन जो भी होता है जैसे नानवेज आप खाते हैं तो नानवेज में ज्यादा एनिमल प्रोटीन होता है तो आप उसको कम से कम करेंगे limit your salt जो salt होता है उसको limit में लेना है यानि कि जो आप नमक खाते हैं लेकिन कब देते हैं जब लगता है उनको कि आपके सरीर में काईlcsum की कमी हो गई है जैसे आश्टियो पूरोसिस भी हो जाता है इस तरह की कंडिशन में डाक्टर्स काइलसियम देते हैं जिससे कि आपको कमर में दर्द और पैरों में दर्द हड्डियों में दर्द ऐसे होने लगता है तो डाक्टर्स दे देते हैं लेकिन आपको वो अपने हिसाब से देते हैं और उसको फिर बंद कर देते हैं ऐसा नहीं है कि आप लगातार लेते रहें तो आपको काईलसियम की मातरा भी एक कहें तो एक लिमिट में ही लेना है उसके बाद इट फ्यूवर फूड आपको जो फूड लेना है उसमें जो एकी जो फूड लेते हैं उसमें जो जादा है उसको आपको कम से कम लेना होता है तो आप इसको जो है कि आप बरताव करेंगे तो आपको बहुत बेदर response मिलेगा लेकिन यह हो गया आपका prevention आपने किस्षीच से बचेंगे तो वह आपको मैं अगली वीडियो में suggestion करूंगे